Hello, let's see the question, the question say in case of six toys are to be distributed equally between R, S and G then number of ways will be option A 75, option B 90, option C 100, option D 80 तो हमार पास क्या करना हमार को six toys को distribute करना हो equally R, S और G में तो हमको ये तरह कितने number of ways को distribute कर सकते है Firstly, I will tell you key concept और एक key concept आपकी help करेगा इस question को solve करने में तो हमार पास key concept एक हमकोगता है कि अब और आई टर्म आउट ओ अड न आई टर्म कें बी सिलेक्टीड इन एन रस बैस अब हम करेंगे इस की concept की help से अपने question को solve करेंगे अब देखो हमने करना है 6 तो इसको distribute करना है equally among rs and g तो हमने रगाज यहां पर अपकी total number of ways हमारे को लोजेगा अब this is equals हमने भी करना है एक को two toys देंगे फिर दूसरे को two toys फिर तीसरे को two toys तो हमने करने से solve करना है select करने है six मेंसे two toyश को दे दी फिर आजगा हमारे पक्तोषी तो बच्चे 4 और हमने वह दे दी एक को फिर हमारे पक्तोषी बच्चे two और हमको दे दी लिए थे एक करने है तो हमारे बंद स्कूल हो जजे हैं? इमल्टिप्लाईन नो जब भी तो हमारा एक्क हों जब भी लोगे दिस एन जाएक Lawrence जित खंवा हैं? कि संहाल आ को जो खंवादेन, बिंद सिंक भी तो हमारे लोगे 2 जपी üç तो जो हमारे न्हों होता है कि जो हमारे को दो हमytyy खालता हूझ तो हमें ने रहागे 3 मंट्लिप्लाइ अधिक जीनमी दिख Yakक आप न्हों जीन मुल्टिप्लाइ 3 means 12 and हमारे राज़ेगा 2 सिफ राज़ेगा 2 1 0 2 and 2 6 0 12 तो हमारे को ज़ेगा 15 x 6 means 90K इसका मतलब यह है कि option B correct है so the financial is option B is the correct option I hope you understood it well all the best thank you